लोगसभा चुनाव के बाद उतर प्रदेश में अब तक वधान सभा की 13 सीटे खाली हो चुकी हैं जिस पर जल्थ ही चुराव होने हैं प्रदेश की सभी प्रमुक पार्टियों ने इसके लिए अपनी तयारियां भी शुरू कर दी हैं बीएसपी एसपी जहां अपने संगठन को मस्बूत करने में जुटे हैं तो वहीं बीजेपी और कॉंग्रेंस भी पूरी तरह से तयार हैं लेकिन लोकसभा चुनावों में सपा को छटका देने वाले शिवपाल यादव ने एक बार फिर बड़ा फैसला लिया है जिससे अखलेश को फायदा होना तया है 2017 में हुए उतरप्रदेश की विधान सभा चुनाव से पहले सपा कुनबे में जबरदस्त संग्राम देखा गया जह समाजवादी पार्टी को मस्बूत करने वाले शिवपाल यादव और उनके भतीजर में खटपट शुरू हो गए ये टक्राव इतना बढ़ा कि लोगसभा चुनाव में शिवपाल यादव ने समाजवादी पार्टी के खिलाफ बिगुल बजाते हुए अलग पार्टी बढा ली और उस पार्टी का नाम रखा प्रगतिशील समाजवादी पार्टी चुनाव के दोरान शिवपाल यादव ने अपनी पार्टी के लिए जम कर प्रचार किया लेकिन नतीजे उनके हक में नहीं आये दरसल प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक शिवपाल यादव ने कहा है कि उनकी पार्टी उत्तर प्रदेश में 13 विधान सभा सीटों पर होने वाले उप्चुनावों में अपने उमीदवार्थ नहीं उतारे की प्रस्पा प्रमुक ने कहा कि उत्चुनावों में लड़ने के बजाए हम प्रदेश में पार्टी संगठन को मजबूत करने पर फोकस करेंगे और 2022 विधान सभा चुनावों के लिए तयारी करेंगे पार्टी का संगठन मजबूत करने के लिए शिवपाल प्रदेश के विभिन जिलो का दौरा कर रही है यानि शिवपाल यादव उप्चुनाव को छोड़ कर 2022 के वधान सभा चुनाव के तयारियों में अभी से जुटना जाती है लेकिन शिवपाल के इस कदम से समाजवादी पार्टी को फायदा हो सकता है क्योंकि सपा को जो वोट बैंक शिवपाल की तरफ खुसक गया था वो अब एक बार फिर सपा की तरफ आने की उमीद है डीबी लाइफ की रिपोर्ट